नमस्कार दोस्तों, रूपाली गांगुली और गौरव खन्ना स्टारर अनुपमा ने लोगों का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। शो में जहाँ अब माया ने अपना असली रंग दिखाना शुरू कर दिया है तो वहीं पारितोष की बीमारी ने शाह हाउस में नया बवाल खड़ा करके रख दिया है। बीते दिन अनुपमा में दिखाया गया कि वनराज काव्या के सेट पर तमाशा करना शुरू कर देता है, जिससे मोहित उसे नौकरी से निकाल देता है। तो वहीं माया अनुपमा और अनुज के कमरे पर नजर गड़ाए रखती है। बरखा उसे देख लेती है, लेकिन वह उसे भी गलत साबित कर देती है। हालाँकि रूपाली गांगुली के अनुपमा में आने वाले ट्विस्ट और टर्न यहीं समाप्त नहीं होते हैं। अनुपमा में दिखाया जाएगा कि वनराज के तमाशे के बाद काव्या घर आती हैं, उसका रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। वह बापूजी से बताती हैं कि वनराज के तमाशे के कारण उसकी नौकरी चली गई। वह वनराज को बिल्कुल बा की तरह होने का ताना देती हैं। इतना ही इतना ही नहीं, गुस्से में काव्या वनराज से बोल पड़ती है कि तोसू मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है, मेरी ज़िम्मेदारी मेरा करियर है। मैं काम करूँगी और किसी को नहीं बताऊँगी कि मैं कहाँ जा रही हूँ। अनुपमा में आगे दिखाया जाएगा कि रोते बिलखते अनुपमा घर पहुँच जाती है और बोलती है कि उसके घर को अनुपमा की ज़रूरत है। बा अनुपमा के पैरों में गिर जाती हैं और बोलती हैं और बार बार तोसू का हवाला देकर उसे घर चलने के लिए बोलती हैं। अनुपमा हताश होकर अनुज की ओर देखती हैं। वहीं वनराज को समझ आता है कि अनुपमा को अपना घर भी देखना है। दूसरी ओर बरखा भी बा पर भड़क जाती हैं कि आपकी हर मुसीबत का समाधान अनुपमा और अनुज को अलग करना ही क्यों होता है। अनु अनुपमा में एंटरटेनमेंट का तड़का तब लगेगा जब अनुपमा बा के साथ वहाँ जाने के लिए तैयार हो जाएँगी। उसे अनुज के चेहरे पर नाराज़गी दिखेगी, लेकिन वह सब कुछ भूलकर शाह हाउस वापस चली जाएँगी। वह वहाँ अपने बेटे का ख्याल रखेंगी, लेकिन दूसरी ओर अनुज तो उससे दूर होगा ही, साथ ही माया घर में उसकी जगह ले लेगी। धन्यवाद। हम धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।